Mirchi ka achar हर किसी को पसंद होता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान होता है। ये अचार सिर्फ 10 मिनट में बिना धूप दिखाए हम तैयार करेंगे और इसे हम पूरी के साथ, पराठे के साथ, छोले भटूरे और दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। तो चलिए दोस्तों इसे बनाना शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रेखा और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। तो चलिए हरी मिर्च का चटपटा सा अचार बनाना शुरू करते हैं। हरी मिर्च का चटपटा अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम तीखी वाली हरी मिर्ची ले ली है और ये ज़्यादा तीखी वाली हरी मिर्ची हमने ली है। और मैंने सारे मिर्ची को धो के पहले सुखा लिया था, अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया था। तो अब सारे हरी मिर्ची के डंठल को हमने निकाल लिया है। डंठल निकालना बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि डंठल से हमारा अचार सड़ सकता है, तो सारे डंठल को हमें हटा देना है। तो अब हम सारी मिर्ची को ऐसे कैंची की सहायता से बीच में से देखिए आप ऐसे कट लगाइए और इसे काट लेंगे। अगर ज़्यादा बड़ी मिर्ची है तो इसे दो भागों में ऐसे काट लेंगे। कैंची का यूज करने से एक तो हमारे हाथ सुरक्षित रहेंगे, नहीं तो हमारे हाथ मिर्ची से ज़्यादा जल सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ज़्यादा लंबी है उनके दो भाग कर लिए हैं और छोटी है तो उनको एक भाग में से बीच में से काट लिया है। तो ये लीजिए हमने सारी मिर्ची को ऐसे काट लिया है, वो भी कैंची की सहायता से। कितनी आसानी से ये आराम से कट हो गई है, क्योंकि चाकू का यूज़ करेंगे तो हाथों में जलन भी होगी और टाइम भी ज़्यादा लगेगा, और कैंची से हमारा टाइम भी बच गया और हाथों में जलन भी नहीं होगी। तो अब करते हैं इससे नेक्स्ट प्रोसेस। तो अब अचार के लिए एक अच्छा सा मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन में दो चम्मच सौंफ, एक चम्मच मेथी दाना ले लिया है और एक चम्मच ही भर के यहाँ पर हमने साबुत वाला जीरा ले लिया है और एक छोटा चम्मच हमने राई दाल ले ली है, मतलब एक काली वाली जो राई होती है वो राई ले ली है हमने, और एक छोटा चम्मच ही पीली वाली राई होती है वो ले ली है जो अचार में यूज़ की जाती है। गैस की फ्लेम को हमें एकदम लो ही रखना है और लो फ्लेम पर हमें मसालों को हल्का सा भून लेना है, ज़्यादा नहीं भुनना है। बस मसालों की हल्की सी नमी निकल जाए, बस हमें इतना ही इसे भूनना है, या फिर इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए। तो ये देखिए मसालों का कलर हल्का चेंज हो गया है, ये अच्छे से मतलब भुन चुका है। ये देखिए हल्का सा भुना है, हाथों से मैं टच कर रही हूँ फिर भी हाथ नहीं जल रहे हैं। तो अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे क्योंकि पैन हमारा गर्म होता है तो मसाले हमारे जल सकते हैं। तो इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे, ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। और जब तक हमारा मसाला ठंडा हो रहा है तब तक अचार में डालने के लिए हम तेल पहले गरम कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक बर्तन में यहाँ पर मैं डेढ़ कप लगभग तेल डाल रही हूँ। अगर आप 250 ग्राम मिर्ची का अचार बना रहे हैं तो एक से डेढ़ कप अचार में मतलब ऑयल काफ़ी होता है। तो यहाँ पर हमें तेल अच्छे से गर्म करना है। तेल मतलब इतना गर्म करना है कि धुआँ निकल जाए।
तो अचार बनाने के लिए आप सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरी तरह सरसों का तेल इतना पसंद नहीं है तो वो भी आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो तेल एकदम ज़्यादा गर्म करना है और तेल हमारा गर्म लगभग हो चुका है। तो गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ करेंगे और इसे ठंडा रखने, ठंडा करने के लिए साइड में रख देंगे। तो अब मसाला भी ठंडा हो गया है तो इसे हम मिक्सी के छोटे वाले झार में डाल देंगे और इसे हल्का दरदरा पीस लेंगे। तो मैंने इसे हल्का दरदरा पीस लिया। ये देखिए एकदम दरदरा मसाला बनके तैयार हो चुका है।
तो करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस। तो अब हम instant अचार बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर मिर्ची में आधा बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है और दो बड़े चम्मच भर के यहाँ पर मैं कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ कर रही हूँ। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से ये मार्केट जैसा अचार बनके तैयार हो जाएगा, कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और एक बड़ा चम्मच यहाँ पर हम Kalonji यानी कि किरायता डाल रहे हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, यानी कि बड़ा चम्मच भर के नमक डाल रही हूँ। अब यहाँ पर मैंने जो अचार का मसाला पीसा था वो वाला डाल रहे हैं, सारा मसाला पाउडर डाल देंगे। तो अब यहाँ पर अचार को खट्टापन देने के लिए मैं दो बड़े चम्मच भर के अमचूर पाउडर यानी कि मैंगो पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह नींबू का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं सलाह दूंगी कि आप मैंगो पाउडर का भी यूज़ करें। तो अब देखिए तेल भी हमारा हल्का सा गर्म है, तो यहाँ मैंने एक छोटा चम्मच भर के हींग पाउडर डाल दिया है। हींग डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आने वाला है।
तो हींग को मैंने ऑयल में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब सारे ऑयल को हमें मिर्ची में डाल देना है और इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है। ये अचार बहुत ही अच्छा बनता है। देखिए अगर आप 250 ग्राम मिर्ची ले रहे हैं तो एक से डेढ़ कप ऑयल काफ़ी होता है। अगर आप मिर्ची के अचार मतलब ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो मसालों की क्वांटिटी को बढ़ा दीजिएगा और इसी तरह से फिर से अचार आप तैयार कर सकते हैं। और अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं और ज़्यादा टाइम तक स्टोर करना चाहते हैं इस अचार को, तो इसमें ऑयल थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिएगा, जिससे कि अचार हमारा ज़्यादा टाइम तक चलेगा। क्योंकि मैंने यहाँ कम क्वांटिटी में बनाया है इसलिए मैंने थोड़ा कम ही ऑयल का यूज़ लिया है। तो अचार को हम खट्टापन देने के लिए यहाँ पर मैंने मैंगो पाउडर का यूज़ लिया है। आप चाहें तो विनेगर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये लीजिए, मैं हमारे यहाँ पर हरी मिर्च का चटपटा सा अचार बनके तैयार हो चुका है। और आप देख सकते हैं जैसे मार्केट में अचार मिलता है इसी तरह का बनके ये तैयार हो गया है। तो अचार को हम स्टोर कैसे करें, तो सबसे पहले हमें अचार के लिए एक कांच की कोई भी ऐसी बनी ले लेनी है और उसे बिल्कुल भी सुखा लेना है। उसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो अचार हमारा ख़राब हो सकता है। तो सारे अचार को हमें कांच के ऐसी कोई भी बनी में डाल देना है। और जब भी हमें अचार खाना हो तो निकालने के लिए एकदम सूखी चम्मच का हमें यूज़ करना है। तो ये देखिए हमारा अचार बनके एकदम चटपटा सा तैयार हो चुका है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर कीजिएगा। तो इसी तरह की और रेसिपी के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।